नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका आज एग्जाम हुआ है Ukpsc के द्वारा बंदी रक्षक का, उसने रिटर्न करवाया है 15 अक्टूबर 2023 को। इसकी प्रोविजनल आंसर की को हम यहां पर देखेंगे। आप में से जिस जिसका एग्जाम था आप अपने आंसर को मैच कर सकते हैं और जिनका एग्जाम नहीं था वो भी इसको सॉल्व करने का प्रयास कर सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स यहां पर आ रहे हैं, क्योंकि इसका जो पैटर्न था 20 नंबर हिंदी के, 40 नंबर आपके जीएस, करंट अफेयर, कंप्यूटर के और 40 आपके उत्तराखंड। तो पैटर्न आपका वही था जो आपका नॉर्मली यूकेएसएससी के एग्जामों में रहता है। तो आप अपनी तैयारियों को भी यहां पर जांच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बादल राग कविता किस कवि की रचना है? सही आंसर है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन था, इनमें मध्य पुरुष सर्वनाम कौन सा है? तो मध्य पुरुष यानी जिसमें हम सामने वाले के लिए इस्तेमाल करते हैं, तू, तुम, तुझे, तुझसे, ऐसे शब्द आपके क्या होते हैं? मध्यम पुरुष सर्वनाम होते हैं। नेक्स्ट है, इनमें से उत्तराखंड के रचनाकार कौन है? तो उत्तराखंड के रचनाकार हैं जीत सिंह नेगी, पौड़ी में इनका जन्म हुआ था, इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को उनकी किस पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? पिछले साल भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि कौन सी रचना के लिए मिला था, इनको आलोक पर्व के लिए मिला था 1973 में। नेक्स्ट है, बिंद्रा नामक गढ़वाली नाटक के लेखक कौन है? तो देखिए, जो बिंद्रा नामक गढ़वाली नाटक है आपका, इसका ऑप्शन बी सही आंसर होना चाहिए। कंफर्म नहीं है, आयोग के आंसर की के बाद ही यहां पर क्लियर हो पाएगा, लेकिन इस नाम से इनका एक नाटक है तो ज्यादा चांसेस हैं यहां पर बी इसका सही आंसर हो जाए। नेक्स्ट है, उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप होने पर कौन सा अलंकार होता है? तो उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप यह होता है रूपक अलंकार में। अलंकारों के बारे में भी हमने डिटेल में बात करी थी हमारी जो हिंदी की क्लास थी। नेक्स्ट है, रिक्त शब्द के लिए उपयुक्त वाक्यांश कौन सा है? तो देखिए, रिक्त शब्द जो होता है आपका, जो आपको उत्तराधिकार में धन मिलता है, पुरानी पीढ़ी से नई पीढ़ी को जो संपत्ति मिलती है उसके लिए रिक्त शब्द का इस्तेमाल होता है। यह भी उत्तराखंड में कई बार रिपीट हुआ है। मैक्सिमम क्वेश्चन आपके ऐसे ही थे जो इजी थे या फिर रिपीटेड क्वेश्चंस थे। एक दो क्वेश्चन यूनिक हर बार आते हैं, तो वैसे ही इस बार भी थे। अगला है आपका, इनमें अज्ञ शब्द का विलोम क्या होगा? यह भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका विलोम विज्ञ होता है। HTML क्या है? तो कई बार उत्तराखंड में HTML की फुल फॉर्म पूछ लेता है, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो क्या है ये? एक वेब भाषा है। वेब पेजेस को बनाने में कौन सी भाषा का इस्तेमाल होता है? HTML का इस्तेमाल होता है। इनमें भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो भाववाचक संज्ञा हो जाएगी भूख। ऑप्शन ए सही आंसर होगा।
नेक्स्ट है, इनमें प्रारूपण की विशेषता नहीं है। तो प्रारूपण में देखिए अलंकार आप यहां पर इस्तेमाल करें उसकी जरूरत नहीं है। जो प्रारूपण होता है उसमें उसकी भाषा स्पष्ट हो, विषय आपने अच्छे से स्पष्ट किया हो और भाषा उसकी सरल हो, ये तीन आपके जरूरी हैं। अलंकृत युक्त हो वो जरूरी नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो शुद्ध वर्तनी है आपकी अनुगृहित, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला है, इनमें से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो अशुद्ध वाक्य, अशुद्ध वर्तनी भी पेपर में आती रहती है जैसा आप जानते हैं। अशुद्ध वाक्य की बात करें तो यहां पर उन्नति के मार्ग में संकट भी आते ही रहते हैं, ये यहां पर अशुद्ध वाक्य हो जाएगा, क्योंकि भी और ही का यहां पर लगातार दो बार प्रयोग हुआ है तो इस वजह से यह गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें तत्सम शब्द नहीं है। तो इनमें से आपका तत्सम शब्द नहीं होता है, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अज्ञ आपका तत्सम नहीं है, यह आपके तद्भव शब्द है। इनमें बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण यहां पर नील गगन नहीं है, यह आपका कर्मधारय समास है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। वार्षिकों उत्सव शब्द में कौन सी संधि है? तो वार्षिक धन उत्सव, वार्षिकों उत्सव, तो उ आपका बन रहा है और यह किसमें होता है? गुण संधि में होता है, जैसे हमने संधि वाले वीडियो में देखा था। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में प्र उपसर्ग का इस्तेमाल हुआ है? तो प्र उपसर्ग आपके प्रस्तुत में लगा है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बसंत के कोकिल मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो बसंत की कोकिल इस मुहावरे का अर्थ होता है यदा यदा प्रकट होने वाला, कभी कभी दिखाई देने वाला, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। पहाड़ी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? देखिए पहाड़ी हिंदी का जो विकास हुआ है वो खस अपभ्रंश से हुआ है, जैसा लूसेंट हिंदी अगर आप देखेंगे वहां पर आपको दिया है, और इस पर सौरसेनी अपभ्रंश का प्रभाव है, इसलिए कुछ जगहों पर सौरसेनी भी दिया है, लेकिन पहला रेफरेंस आपने खस को देना है अगर आपको दोनों विकल्प यहां पर आते हैं, तो इसका आंसर खस अपभ्रंश होना चाहिए। नेक्स्ट है, सरकार शब्द किस भाषा का शब्द है? तो जब हमने विदेशी भाषा के शब्दों को ट्रिक के माध्यम से याद किया था वहां पर भी इसको देखा था, सरकार आपके फारसी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है, ये आपकी हिंदी थी, अब हम जीएस की तरफ यहां पर चलेंगे। एमएस वर्ड में नया खाली दस्तावेज खोलने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी Ctrl+N। निम्न में से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है आपका माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। जो एमएस आउटलुक होता है आपका ईमेल वगैरह को भेजने के लिए, रिसीव करने के लिए इस्तेमाल होता है, ये एक एंटीवायरस नहीं है, ठीक है। इनमें से सर्च इंजन आपने बताना था, तो जहां पर गूगल का नाम आ गया, गूगल से बड़ा सर्च इंजन कोई नहीं। यदि महीने का तीसरा दिन सोमवार है तब निम्न में से कौन सा इस माह की 21 तारीख से पांचवा दिन होगा? सही आंसर होगा इसका बुधवार। इसको आप हल कर सकते हैं क्योंकि ये सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आप इजीली यहां पर काउंट करके भी कर सकते हो या ट्रिक के माध्यम से भी कर सकते हो। जो रीजनिंग के थोड़े हार्ड क्वेश्चन होंगे मैं कोशिश करूंगा उनका जो लॉजिक है आपको बता सकूं।
अगला है विलुप्त संख्या को ज्ञात करो। तो यहां पर आपने विलुप्त संख्या बतानी थी कि यहां पर क्या आएगा। यहां पर आएगा आपका 97, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए पहले यहां पर उसने 8 जोड़ा, फिर यहां पर 8 जोड़ा, उसके बाद उसने यहां पर 16 जोड़ा, फिर यहां पर 16 जोड़ा, तो 8 16। अब यहां पर उसने 24 जोड़ा और फिर वो 24 जोड़ेगा तो 97 आ जाएगा, और 24 के बाद वो 32 जोड़ेगा तो 129 हो जाएगा। ये सीरीज आपकी इस तरीके से चल रही है कि पहले आपने 2 में 8 8 जोड़ा, फिर 16 16 जोड़ा और फिर आपने 24 और 24 जोड़ा और फिर यहां पर 32 जोड़ा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है सही विकल्प का चयन करना था, श्रेणी को पूरा करना था। GTHS इसका सही उत्तर है। पहले A आ रहा है, फिर C, फिर E, फिर इसको एक छोड़कर आपका G आ जाएगा और फिर उल्टे से चल रहा है, Z के बाद X, X के बाद V और V के बाद आपका T। तो उल्टा चल रहा था, एक बार एक अक्षर आगे से एक छोड़ गए और एक बार आपका पीछे से एक छोड़कर। GTHS सही आंसर होगा। श्याम 7 किलोमीटर उत्तर की तरफ जाता है, फिर दाएं मुड़कर 3 किलोमीटर जाता है, पुनः अपने दाएं ओर मुड़ता है और 7 किलोमीटर जाता है। अब श्याम अपने प्रारंभिक स्थान से कितना दूर है? तो 7 किलोमीटर उत्तर की तरफ गया, फिर अपने दाहिने मुड़कर 3 किलोमीटर गया और फिर अपने दाहिने हाथ मुड़कर 7 किलोमीटर आ गया। यहां से चला था, यहां पर पहुंच गया, कितना दूर है? 3 किलोमीटर। ऑप्शन सी सही आंसर है। पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात 7:1 है। 4 साल बाद यह अनुपात 4:1 हो जाएगा। वर्तमान में इनकी आयु का योग बताना है आपने दोनों की। सही आंसर है 32 वर्ष। जो पिता की वर्तमान आयु आएगी वो 28 वर्ष है और पुत्र की वर्तमान आयु आपकी 4 वर्ष है, दोनों का योग आपका 32 हो जाएगा। भारत रत्न पुरस्कार किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो सही आंसर है भारत। काफी सिंपल सा क्वेश्चन यहां पर दिया था। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर होता है, ऑप्शन ए। इनमें से भंडारण का उपकरण कौन सा है? तो भंडारण का उपकरण होती है आपकी हार्ड डिस्क, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? तो सातवाहन वंश, इसके बारे में हमने कुछ दिन पहले ही बात करी थी हमारी टॉप जीके एमसीक्यू वाली सीरीज में, जहां से हमें सबसे पहले भूमि दान देने के लिखित प्रमाण मिले हैं। वहीं पर हमने एक्स्ट्रा फैक्ट में देखा था इस वंश का संस्थापक शेमुक है और सबसे प्रतापी राजा गौतमीपुत्र शातकर्णी है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अकबर ने दीन ए इलाही की शुरुआत किस वर्ष में करी थी? तो दीन ए इलाही नामक नया धर्म इसने 1582 में चलाया था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? यह क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है एग्जाम में। 3 सदस्य थे, Pethick Lawrence, Alexander Stafford Cripps, William Wedderburn इसका सदस्य नहीं था। 1905 में बंगाल विभाजन के समय भारत का वाइसराय कौन था? सिंपल सा क्वेश्चन था, लॉर्ड कर्जन। सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो यह भी काफी फेमस किताब है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, जिसे रूसो ने लिखा है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा।
बैलाडीला निम्न में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो बैलाडीला खान आपके छत्तीसगढ़ में है और लौह अयस्क के लिए फेमस है। खनिज वाले भी आपसे क्वेश्चन बनते रहते हैं। यू आकार की घाटी का निर्माण निम्न में से कौन सा भू आकृतिक कारक करता है? तो इसे भी हमने जो हमारी ज्योग्राफी की डिटेल सीरीज है, जब हमने नदी तंत्र को देखा, हमने देखा था जो नदियों द्वारा घाटी बनती है वो वी आकार की बनती है और जो हिमानियों द्वारा घाटी बनती है वो यू आकार की बनती है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। निम्न में से किस भारतीय राज्य की सबसे लंबी तट रेखा है? तो सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य गुजरात है। गुरु शिखर कहाँ स्थित है? तो गुरु शिखर आपके अरावली श्रेणी में स्थित है। वेदा जनजाति कहाँ पाई जाती है? यह भी रिपीटेड क्वेश्चन है, एसएससी के एग्जामों में बहुत बार आया है। यह आपके श्रीलंका में पाई जाती है। निम्न में से आपने बताना था कितने शिक्षित बेरोजगार हैं। देखिए शिक्षित युवा बेरोजगारों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 19 इसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि 11 ये जो आपके हैं ये भी बेरोजगार हैं और ये शिक्षित भी हैं और ये भी आपके शिक्षित हैं और बेरोजगार हैं। रोजगार वाले केवल आपके श्रेणी में आते हैं, तो 19 इसका आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट है, यहां पर आपको दिया था कि ए गुणा बी का अर्थ होता है बी ए की मां है और ए प्लस बी का अर्थ होता है बी ए का पति है। आपने बताना था एम एन का बेटा है, ये कौन सा वाला कहता है? तो कौन सा वाला विकल्प कहता है कि जो एम है वो एन का बेटा है? सही आंसर है option C, K plus M plus N. K plus M कहता है कि जो एम है वो के का पति है, यानी एम यहां पर पति है और एन गुणा एम कह रहा है एन यहां पर मां है एम की। हमको यही बताना था कि एन का बेटा है एम, तो यहां पर यह वाला आपका सही हो जाएगा। मृच्छकटिकम किसने लिखी है? यह भी काफी रिपीटेड किताब है जो बहुत बार आई है, शूद्रक ने लिखी है। संविधान के किस संशोधन के स्पष्ट यह किया गया कि प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद की लोक संख्या लोकसभा की कुल शक्ति के 15% से अधिक नहीं होगी? तो मंत्रिपरिषद का आकार कब निश्चित किया गया था? 2003 में किया गया था, 91 संविधान संशोधन के द्वारा। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय है? UNHRC का हेडक्वार्टर आपके जिनेवा में स्थित है। 2019 के नागरिकता संशोधन अधिनियम के अनुसार निम्न में से किस देश के अवैधानिक प्रवासी नागरिक के लिए अर्हत नहीं होंगे? तो जो नागरिकता कानून आया था वो किस देश के लिए था? वो था आपके अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन देशों के लिए था, श्रीलंका के लिए नहीं था। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो स्टार्टअप इंडिया आपकी 2016 में आई थी, 16 जनवरी को। भारत सरकार योजना आयोग के अंतिम अध्यक्ष कौन थे? अब देखिए यहां पर आपके ए और बी दोनों में से कोई भी हो सकता है, आयोग पर देखना होगा आयोग किसको सही मानता है, क्योंकि जब 26 मई 2014 को नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री बने तो योजना आयोग के ये पदेन अध्यक्ष बन चुके थे और 2015 में जाकर आपका योजना आयोग खत्म हुआ था और नीति आयोग आया था। तो उस हिसाब से तो नरेंद्र मोदी इसका आंसर होना चाहिए। तो यहां पर आयोग के हिसाब से देखना होगा आयोग इन दोनों में से किसको सही आंसर करता है। अंतिम उपाध्यक्ष पूछा होता तो कोई कंफ्यूजन नहीं होता, मोंटेक सिंह अहलूवालिया इसका आंसर हो जाता।
निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में पेटेंट अधिनियम लागू किया गया था? तो भारत में पेटेंट अधिनियम 1970 में आया था। Option B. Bharat में पहली पंचवर्षीय योजना निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रारंभ की गई? पहली पंचवर्षीय योजना 1951 में शुरू करी गई थी। ऑप्शन डी सही आंसर है। भारत सरकार द्वारा 20 सूत्रीय कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया? यह भी बहुत बार आता है, 1975 में शुरू किया गया था। ईडन गार्डन मैदान कहाँ है? तो यह आपके कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। मेलबोर्न क्रिकेट क्लब MCC मैदान किस देश में है? अब देखिए मेलबोर्न क्रिकेट क्लब पूछा है यहां पर और लास्ट में फिर इसने मैदान भी जोड़ दिया। MCC की अगर हम बात करें, मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब भी इसका एक पूरा नाम हो सकता है MCC, क्योंकि जो ऑस्ट्रेलिया में है वो MCG है, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड। यहां पर MCC दिया है शॉर्ट में। ये क्रिकेट की एक पुरानी शासकीय संस्था है, सारे नियम जो क्रिकेट के हैं वो यही MCC बनाता है। अब ध्यान देना होगा आयोग इसको MCG के रूप में आंसर देता है या MCC के रूप में। अगर ये MCC के रूप में है तो इसका आंसर इंग्लैंड हो जाएगा, MCG है तो यहाँ ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। नेक्स्ट है, पेले किस खेल से संबंधित थे? तो यहाँ आपके फुटबॉल से संबंधित है। स्प्रिंगफील्ड कॉलेज किस देश में स्थित है? तो स्प्रिंगफील्ड कॉलेज आपके अमेरिका में स्थित है। स्कूल ऑफ लिपजिक किस देश में है? तो इस प्रकार के यूनिक क्वेश्चन भी आपको दिए गए थे। जो स्कूल ऑफ लिपजिक है ये जर्मनी में स्थित है। 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जब पारित किया गया उस वक्त भारत के गवर्नर जनरल और वाइसराय कौन था? तो कौन सा वाइसराय था जिसने पारित किया था? लिट्टन ने किया था। राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्लाह को निम्न में से किस मामले में फांसी दी गई थी? तो इनको फांसी दी गई थी काकोरी षड्यंत्र केस में। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन एक मराठी राष्ट्रवादी लेखक था? तो देखिए मराठी राष्ट्रवादी लेखक थे विष्णु शास्त्री चिपलूणकर। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जो लक्ष्मीकांत वेज बरुआ थे ये असम के थे, सुब्रमण्यम भारती ये चेन्नई की थी, भारतेंदु हरिश्चंद्र आपके वाराणसी के थे। नेक्स्ट है आपका, अब यहां पर उत्तराखंड से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। पहला था उत्तराखंड का गोरखा शासनकाल में ब्राह्मणों पर लगने वाला कर कौन सा था? कई बार पेपर में आया है, खुशही कर था जिसको गोरखाओं ने ब्राह्मणों पर 1797 में लगाया था। निम्न में से कौन सा उत्तराखंड का लोकवाद्य नहीं है? तानपुरा आंसर हो जाएगा। कालसी शिलालेख किससे संबंधित है? तो कालसी शिलालेख आपके अशोक से संबंधित है। उत्तराखंड में चलने वाली चारधाम परियोजना निम्न में से किस कार्य से संबंधित है? तो चारधाम परियोजना के अंतर्गत जो उत्तराखंड के चार धाम हैं इनको सड़क मार्ग से जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। Option B. Uttarakhand सरकार की गोल्डन कार्ड योजना किससे संबंधित है? तो गोल्डन कार्ड योजना निःशुल्क उपचार से संबंधित है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की साक्षरता दर क्या थी? साक्षरता दर थी 78.82%।
उत्तराखंड सरकार द्वारा वर्ष 2013 में महिला सशक्तिकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योजना प्रारंभ करी गई थी? सही आंसर हो जाएगा निर्भया योजना 2013 में आई थी। ठीक है। उत्तराखंड में युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कौन सा पोर्टल प्रारंभ किया गया है? तो इस पोर्टल का नाम है होप पोर्टल। वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्य सचिव कौन है? तो आपके सुखबीर सिंह संधू सही आंसर हो जाएगा। संगीत के क्षेत्र में पहले उत्तराखंड गौरव सम्मान को प्राप्त करने वाले निम्न में से किसका चयन किया गया? सही आंसर है नरेंद्र सिंह नेगी का चयन किया गया। गढ़वाल में गोरखा शासन किन वर्षों के बीच रहा? तो गढ़वाल में गोरखा शासन 1804 से लेकर 1815 तक रहा और कुमाऊं की बात करें तो कुमाऊं में 1790 से लेकर 1815 तक रहा। ठीक है। नेक्स्ट है, गढ़वाली समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो गढ़वाल समाचार 1902 से आया था, गढ़वाली समाचार आपका 1905 से आया था। निम्न में से कौन चिपको आंदोलन पर आधारित हरी भरी उम्मीद शीर्षक पुस्तक का लेखक है? तो अभी पिछले एग्जाम में भी उत्तराखंड में एक किताब आई थी, शेखर पाठक की ये किताब है। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सी नदी उत्तराखंड के पश्चिम दिशा में प्राकृतिक सीमा बनाती है? तो पश्चिम दिशा में है आपकी टोंस नदी, जो हिमाचल के साथ राज्य की प्राकृतिक सीमा बनाती है। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड से संबंधित नहीं है? तो थारू भोटिया राज्य उत्तराखंड की है, गद्दी उत्तराखंड की नहीं है। टिहरी बांध का निर्माण किन नदियों के संगम पर हुआ है? तो टिहरी बांध आपके भागीरथी और भिलंगना के संगम पर बना है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। मनेरी भाली जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस नदी पर है? तो मनेरी भाली आपकी भागीरथी नदी पर है। निम्न में से उत्तराखंड की किस उपजनजाति का निवास स्थान उच्च पर्वतों में नहीं है? तो देखिए उच्च पर्वतों में तोलछा, शोखा, मार्छा ये सारी भोटिया जनजातियों की उपजाति है और भोटिया जनजाति उच्च स्थानों पर रहती है। खुनका किसकी उपजाति है अभी ये क्लियर नहीं है, लेकिन जब आपने तीनों को टिक कर दिया कि तीनों भोटिया की हैं तो आप इस पर आंसर कर सकते हैं। गोविंद वन्य जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस जनपद में स्थित है? तो यह आपके उत्तरकाशी में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहां पर देखिए लिपुलेख दर्रा पिथौरागढ़ में है, तुंजुंग दर्रा चमोली में है, बाड़ाहोती आपके उत्तरकाशी में नहीं है। जो बाराहोती दर्रा है आपके चमोली और पिथौरागढ़ को जोड़ता है, उत्तरकाशी से इसका कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन सी भ्रंश लघु हिमालय और महान हिमालय को अलग करता है? इन दोनों को अलग करती है मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा MCT जिसे कहते हैं। निम्नलिखित जनपदों में से कोटादून किस में अवस्थित है? तो कोटादून आपके नैनीताल में स्थित है। उत्तराखंड के कौन से जनपद का क्षेत्र मुख्यतः तराई क्षेत्र में स्थित है? पिछली बार आया था गंगा के मैदानी क्षेत्र में कौन सा जिला है, तब आंसर था हरिद्वार। अब पूछ लिया तराई क्षेत्र में कौन सा है, उधम सिंह नगर। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में जनघनत्व कितना था? यह था 189 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर।
सितंबर 2023 में उत्तराखंड के बागेश्वर उपचुनाव में कौन से उम्मीदवार जीते? ये जीते थे पार्वती दास। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। उत्तराखंड से लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो 5 सीटें हैं लोकसभा की और राज्यसभा की 3 सीटें हैं। ठीक है। श्यामला ताल उत्तराखंड के किस जिले में है? तो श्यामला ताल आपके चंपावत में आता है, ऑप्शन बी। औरंगजेब ने सुलेमान शिकोह को प्राप्त करने के लिए पृथ्वीपति शाह के दरबार में किसको भेजा था? तो औरंगजेब ने सुलेमान शिकोह को वापस लाने के लिए राम सिंह को भेजा था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन गढ़वाल के व्यापक भूमि बंदोबस्त के लिए उत्तरदायी है? तो यह है आपका बेकेट, जिसने वैज्ञानिक तरीके से पहला भूमि बंदोबस्त राज्य का किया था। उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम क्या है? तो इसका ऐतिहासिक नाम है बाड़ाहाट। निम्नलिखित में से किस स्थान को प्राचीन शास्त्रों में मायापुरी कहा गया है? तो मायापुरी कहते हैं हरिद्वार को। निम्नलिखित परमार शासकों में से किसके पास महान सेना नायक माधो सिंह भंडारी थे? तो माधो सिंह भंडारी महीपति शाह के पास थे। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। महीपति शाह को गर्वभंजन की उपाधि दी जाती है और माधो सिंह भंडारी को गर्वभंजक की उपाधि दी जाती है। किस परमार शासक की संरक्षिका के रूप में गढ़वाल की नागकटी रानी शासन कर रही थी? तो नागकटी रानी कहा जाता है रानी कर्णावती को, जो कि महीपति शाह की पत्नी थी। आपसे संरक्षिका पूछा है, संरक्षिका वो पृथ्वीपति शाह की थी। Option B. Sikh गुरु रामराय को देहरादून में जमीन किस गढ़वाल नरेश ने दी थी? तो इनको जमीन दी थी फतेहपति शाह ने। इन्हीं के शासनकाल में वो यहां पर आए थे। श्रीनगर गढ़वाल में शरण लेने वाला मुगल शहजादा कौन था? वही क्वेश्चन है जो भी हमने ऊपर देखा, सुलेमान शिकोह। मानोदय काव्य की रचना किस पंवार शासक के काल में हुई? तो मानोदय काव्य भरत कवि ने लिखा है, जो कि मान शाह के दरबारी थे। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। श्रीनगर का संस्थापक कौन था? तो श्रीनगर का संस्थापक अजय पाल को माना जाता है। ठीक है, बेसिकली इसी ने राजधानी बनाई थी श्रीनगर को पंवार वंश की, इसीलिए इसे ही संस्थापक माना जाता है। लाखा मंडल किस जिले में स्थित है? तो लाखा मंडल आपके देहरादून में पड़ता है। निम्न में से कौन सा जिला उत्तराखंड के सर्वाधिक जिलों से सीमा साझा करता है? तो उत्तराखंड के सबसे ज्यादा जिलों से 7 जिलों से लगता है पौड़ी। ठीक है, और अंतिम क्वेश्चन था राजधानी और उनके शासकों को आपने मिलाना था। श्रीनगर अजयपाल की राजधानी थी, चांदपुर गढ़ी भानु प्रताप की थी, अल्मोड़ा आपके चंदवंशियों की राजधानी थी, कनकपाल पंवार वंश का है। तो ऑप्शन सी यहां पर सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आपका आज का पेपर उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा जो बंदी रक्षक का एग्जाम करवाया गया। आपके 100 में से कितने यहां पर सही बन रहे हैं उनको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको लगता है किसी आंसर का उत्तर यहां पर गलत बताया है तो भी आप नीचे करेक्शन कर सकते हैं। ये एक प्रोविजनल आंसर की है, हमने कोशिश करी है मैक्सिमम सही उत्तर यहां पर आपको देने की। कुछ क्वेश्चंस में डाउट हैं जो आंसर की आने के बाद ही क्लियर हो पाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन का लेवल कैसा लगा, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। Thank you friends.